फ्रेंड्स, मैं हूं मानव, welcome to movie Shuvie. करते हैं आपस में एक पॉजिटिव सा नमस्कार और बात करते हैं किलर पैराडॉक्स की। ये एक ऐसी सीरीज़ है जो मैंने परसों देखने शुरू करी थी बट आज ख़त्म करी हुई, बीच में इतना कुछ चल रहा था। काफ़ी इंटरेस्टिंग सी सीरीज़ है। ये क्यों इंटरेस्टिंग है और ये क्यों इतनी ज़्यादा वेल मेड है, आ, किस तरीके की इसके अंदर सिनेमेटोग्राफी स्पेसिफिकली, किस तरीके के इसके अंदर कट्स लगाए गए हैं, वो बहुत ही बेहतरीन है। ऊपर से इसके अंदर एक्टिंग से लेके जो उसकी स्टोरी है वो काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट है। पैराडॉक्स का मतलब तो आपको पता होगा कि जैसा हम सोचते हैं वैसा होता नहीं है और आप कंफ्यूजन में आ जाते हो आ, किसी चीज़ों को लेके कि इसका ओरिजिन पॉइंट क्या है, क्या ये जो गलती है किसी की, आ, क्या इसका रीज़न ये खुद है या फिर कुछ ऐसे सर्कमस्टांसेस बन गए जहाँ पर खुद ये विक्टिम बन गया है। मतलब इस तरीके की जो कन्फ्यूजन होती है उसको पैराडॉक्स बोलते हैं कि कहाँ से मतलब मुर्गी पहले आई या अंडा पहले आया, उसका एक बड़ा ही रफ तरीके का एग्जाम्पल है। तो यहाँ पर आपको ली तांग के एक एक इंसान है जिसकी एक कहानी दिखती है, वो अभी अभी अपना कॉलेज और मिलिट्री ट्रेनिंग करके वापस आया है और दोबारा से और पढ़ना चाहता है और उसके बाद आ, क्या कुछ होता है उसके जीवन में उसके ऊपर ये रोशनी डालती है। क्या कुछ होता है वो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होता है। होता कुछ ऐसा है कि किसी वजह से इससे एक हत्या हो जाती है और पता चलता है कि वो एक खूंखार इंसान था। उसके बाद एक और हत्या हो जाती है और उसके बाद एक और हत्या हो जाती है। जब ये सीरीज़ ऑफ हत्याएं होना शुरू हो जाती हैं तो इसके ऊपर ऑब्वियसली पुलिस का थोड़ा सा घेरा आ जाता है। और क्या ये इंसान जो ये हत्याएं कर रहा है ये जस्टिफाइड हैं कि नहीं है, क्योंकि ये पता चलता है कि जिन जिन की भी हत्याएं हो रही हैं उनमें कोई एक स्पेशल बात है। स्पेशल बात यह है कि पहले तो वो खुद इंसान जो थे वो क्रिमिनल्स थे, सेकंड कोई सबूत मिल ही नहीं रहा है और जो सबूत मिलने वाला होता है वो ऑटोमेटिकली डिस्ट्रॉय हो जाता है, जिसको ये खुद डिस्ट्रॉय नहीं करता है। तो ऐसा माना जाता है कि भैया ये तो नेचर और गॉड का या पता नहीं कुछ एक सुपर नेचुरल पावर का कोई खेल चल रहा है। अब इस खेल के अंदर इसको ऐसा लगता है कि शायद मैं इंसाफ दे रहा हूँ, क्या वो इंसाफ देता रहता है, क्या वो इवेंचुअली पकड़ा जाता है, ये पैराडॉक्स कब तक चलता रहता है, कौन होते हैं जो इसके साथ रहते हैं, कौन होते हैं जो इसके साथ नहीं रहते हैं, और ये जो पुलिस इंस्पेक्टर है जो कि काफ़ी तेज़ दिखाया गया है वो कितना टाइम लगाएगा इसको पकड़ने के अंदर। जिस तरीके से इसको दिखाया गया है, जो एक जर्नी दिखाई गई है स्पेसिफिकली फर्स्ट टू थ्री एपिसोड में, वो कैसे टर्न आउट हो जाती है इस सीरियल किलिंग के अंदर, और स्पेसिफिकली इसके द्वारा आप कभी इमेजिन भी नहीं कर पाओगे। एक ऐसा इंसान जिससे गलती से मर्डर हो गया और वो इवेंचुअली धीरे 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 करके इतनी बड़ी बात बन जाएगी। आप आ, मेरे ख्याल से डायरेक्टर साहब को शाबाशी दोगे, आप राइटर साहब को शाबाशी दोगे कि smaller events turning into bigger events and chain of events और रिएक्शन शुरू हो जाता है, तो काफ़ी अच्छा है। हर सीन के अंदर आप देखोगे कि कोई एक बहुत ही ज़्यादा शार्प फोकस होगा और वो सीन कहीं और पे चला जाएगा। तीसरी चीज़ आप ये देखोगे कि अचानक से जो सीन है उसका एक क्रिएटिव रेंडिशन भी होगा, यानी जैसा वो इमेजिन कर रहा है, जो उसको अगर कोई सपना आ रहा है या फिर खौफ हो रहा है या फिर उसको कोई डेड बॉडी जो है हॉन्ट कर रही है, वो अचानक से वो सीन वहाँ पर चला जाता है। तो एक इमेजिनेशन एक वाइल्ड तरीके की होनी शुरू हो जाती है। एक इमेजिनेशन वाले वर्ल्ड के अंदर उसका इंटरप्रिटेशन कुछ और हो सकता है जो आपके दिमाग को एक्स्ट्रा यूज़ कराता है कि यार इसका मतलब क्या था, इसका लिंकेज मर्डर से क्या था। और काफ़ी इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग कैरेक्टर्स जो हैं वो हर एपिसोड में आते रहते हैं और जाते रहते हैं, जो स्टोरी को आगे बढ़ाते हैं। तो आपको कोई भी सब प्लॉट से कोई भी प्रॉब्लम होती है नहीं, जिसकी वजह से एक प्लेजेंट एक्सपीरियंस हो जाता है। अब इसकी थोड़ी डाउन साइड की बात करते हैं। जिस तरीके की सीरीज़ है ये मुद्दे पे आने के लिए कम से कम तीन से चार एपिसोड लगाती है। सेकंड मुद्दा जो है कि काफ़ी ज़्यादा स्लो है। आप पहले सोचोगे कि यार ये क्या हो रहा है, क्या हो रहा है, क्या हो रहा है। पाँचवें में बहुत ज़्यादा हाई चला जाता है, सिक्स्थ में आते आते एंड होते होते सेवन तक आते आपको हल्की सी बोरियत होती है, फिर उसके बाद एकदम ये पिकअप हो जाती है। तो जो इसकी पेसिंग है वो थोड़ी सी अनइवन है, लेकिन उसके अंदर भी एक गुडनेस मैंने <laughs> ढूंढ ही ली है। वो गुडनेस ये है कि ये कोरियन सीरीज़ होते हुए भी सिर्फ आठ एपिसोड में आपको दिखा दे दिखा दी जाती है और सिर्फ चार ही इसके जो हैं वो एपिसोड यहाँ पर देखने को मिलते हैं। हिंदी की डबिंग भी बहुत ज़्यादा शानदार है, म्यूज़िक है लेकिन वो स्टोरी में इतना ब्लेंडेड है कि आप ज़्यादा उसको नोटिस नहीं करते हो। मेरे लिए सिग्निफिकेंट चीज़ थी ये कैसे एक सीन को दूसरे सीन के अंदर स्टिच किया जा रहा है। अगर पुराना कोई आ, बात करनी है तो नए सीन से अगर कोई कटोरी पड़ी हुई है तो वही कटोरी आपको उसी तरीके का कोई ऑब्जेक्ट पुराने टाइम में भी दिखा हुआ लगेगा, ताकि आपको ऐसा लगेगा बिल्कुल सीमलेस हो रहा। तो एक मिनट के लिए आपको लगता है क्या ये वही सीन है या आप किसी और जगह पर चले गए हो, जो क्रिएटिव भी है। कुछ लोगों को अच्छे से समझ में आया, कुछ लोगों को शायद थोड़ा एडजस्ट करने के अंदर टाइम लगेगा कि यार ये आ, क्या हुआ, ये हम सेम सीन में हैं या फिर कुछ और शुरू हो गया, ठीक है। बाकी एक्टिंग बहुत कमाल है कमाल की है। स्पेसिफिकली जो मेन लीड है वो ली तांग का जो कैरेक्टर जिसने किया है, और जो दूसरा जो पुलिस इंस्पेक्टर है आ, किस तरीके से वो एक थॉटफुल तरीके के इंसान है, ऑब्जर्वेंट है और उसकी अपनी लाइफ में क्या चल रहा है, काफ़ी सारी चीज़ें साथ में चलती रहती हैं। एक और कैरेक्टर आता है जो थोड़ा सा टेक सेवी है, मोटू सा, वो भी काफ़ी अच्छा कैरेक्टर है। जब आप देखोगे तो आपको लगेगा कि इसने भी बहुत सिग्निफिकेंट एक रोल प्ले किया है। बाकी जब ब्रुटैलिटी की बात आएगी, जब खून के स्प्लैशेस होंगे या फिर मार धाड़ होगी तो उसके अंदर जैसे आपको पता है कि कोरियंस जो है वो कोई शॉर्टकट लेते नहीं, वो ब्रुटैलिटी आपको उस टाइम पे दिखती है, ठीक है। मेरा Movie Shuvie स्कोर इसके लिए रहेगा nine out of ten. It's a good well made series. Bye bye.